स्वागत है दोस्तों आपके और हमारे YouTube channel DK Cyberzone में। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने भी वोटर आई कार्ड को नया अप्लाई किया है या सुधार किया है तो उसका स्थिति क्या है, वोटर आई कार्ड बना है नहीं बना है, इसी के बारे में आज आपको बताएंगे। तो वीडियो में बने रहे, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें। हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले voter dot E C I dot G O V dot in के ऑफिशियल साइट पे आ जाना है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ पे क्लिक करके आप इस पोर्टल पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको सर्विस के सेक्शन में आना है, तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का, तो इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन को ऑप्शन दिखेगा। तो अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो यहाँ पे देखिए साइन अप का ऑप्शन है, आप यहाँ पे साइन अप करके अपना अकाउंट बना लेंगे। अगर आपने पहले से अकाउंट बना रखा है तो यहाँ पे जो भी आपके मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा, यहाँ पे मोबाइल नंबर को लिखना है, यहाँ पे पासवर्ड को लिखना है। ये जो कैप्चा दिया हुआ है इस कैप्चा को इसमें फिल करना है और रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है। चलिए मैं अपना डिटेल को फिल कर लेता हूँ और आगे का प्रोसेस बताता हूँ। जैसे ही रिक्वेस्ट ओटीपी करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी प्राप्त होगा, उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। ओटीपी को फिल करने के बाद वेरीफाई एंड लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आप वोटर सर्विस पोर्टल के साइट पे आप लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आपको फिर से ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कुछ सेकेंड का वेट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस का ऑप्शन जो है खुल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपको रेफरेंस नंबर मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर को फिल करना है। और यहाँ पे आपको स्टेट पूछा जा रहा है, तो आप जिस भी स्टेट का आप चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे रेफरेंस नंबर में आप न्यू वोटर आई कार्ड को अप्लाई किया होगा तो आपको एस से शुरू होने वाली एप्लीकेशन नंबर यानी एक्नॉलेजमेंट नंबर आपको मिला होगा, या सुधार किए होंगे तो उसमें भी आपको एस से शुरू होने वाले एक्नॉलेजमेंट नंबर को मिला होगा, उस एक्नॉलेजमेंट नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने एक नया वोटर आई कार्ड को अप्लाई किया है, तो यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर जो मिला है यहाँ पे देख सकते हैं कि एस से शुरू होने वाली है। इस एक्नॉलेजमेंट नंबर को यहाँ पे रेफरेंस नंबर में आपको फिल करना है, या आपको एसएमएस में भी आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर मिल गया होगा, उसको यहाँ पे फिल करना है। फिल करने के बाद आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे रेफरेंस नंबर, स्टेट, इसका एसी क्या है, यहाँ पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और यहाँ पे देखिए किस डेट को आप सबमिट किए हैं और इसका यहाँ पे देखिए करेंट स्टेटस क्या है। तो यहाँ पे देखिए ये जो एरो का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका सबमिट किस डेट को हुआ है यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे बी एल ओ अपॉइंटेड किस तारीख को किया है यहाँ पे देख सकते हैं। लेकिन ये वोटर कार्ड अभी तक बना नहीं है, बहुत जल्द बन जाएगा। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद।